हेलो दोस्तों, आप सभी का स्वागत है मेरे चैनल deepak nursing collection पर। आज हम Blood Transfusion के topic पे बात करेंगे। ये topic बड़ा है, दो पार्ट्स में आएगा। पहले पार्ट्स में मैं Blood Transfusion के बारे में बताऊंगा, क्या पर्पस है, कौन कौन से कंपोनेंट है जो हम ट्रांसफ्यूज़ कर सकते हैं, और दूसरे पार्ट्स में मैं बताऊंगा प्रोसीजर क्या है और कॉम्प्लिकेशंस क्या हो सकते हैं Blood Transfusion के। तो पहला पार्ट है blood transfusion. It is a process by which blood and their component are administered to a client. ये एक प्रोसेस होती है, Blood Transfusion एक प्रोसेस है जिसके अंदर ब्लड और उसके कंपोनेंट को एडमिनिस्टर किया जाता है क्लाइंट के अंदर। उस प्रोसेस को हम Blood Transfusion बोलते हैं। पर्पस क्या है Blood Transfusion के? पर्पस में हम बात करें तो ब्लड वॉल्यूम को इंक्रीज़ करना, ठीक है, ब्लड वॉल्यूम को इंक्रीज़ करने के लिए हम Blood Transfusion कर सकते हैं। इम्यूनिटी को इम्प्रूव करने के लिए हम Blood Transfusion कर सकते हैं। इम्यूनिटी को इम्प्रूव करने के लिए हम WBC use कर सकते हैं। ब्लड कंपोनेंट में जो WBC होती है वो यूज़ कर सकते हैं। और ब्लड वॉल्यूम को इंक्रीज़ करने के लिए हम प्लाज्मा यूज़ कर सकते हैं। तीसरा है fulfil deficiency of clotting factor. Clotting factor की डेफिशिएंसी को पूरा करने के लिए भी हम Blood Transfusion कर सकते हैं, जिसमें हम plasma, fresh frozen plasma use करते हैं डेफिशिएंसी ऑफ क्लोटिंग फैक्टर को पूरा करने के लिए। अगला है कौन कौन से कंपोनेंट होते हैं ब्लड के कौन कौन से कंपोनेंट होता है? तो पहला है RBC, WBC, platelet, plasma, colloid and whole blood. Whole blood के अंदर सारे कंपोनेंट होते हैं, क्लोटिंग फैक्टर्स भी होते हैं, प्लाज्मा भी होता है और सेल्स भी होती हैं, जो ब्लड सेल्स होती है वो भी होती है, जैसे RBC, WBC, platelet सारे होते हैं, तो उसको होल ब्लड बोला जाता है। RBC के अंदर हम सिंगल RBC ही यूज़ करते हैं। तो फर्स्ट बात करते हैं हम RBC के बारे में। RBC पैकेट सेल या रेड ब्लड सेल्स बोलते हैं इनको। आयरन डेफिशिएंसी एनीमिया के अंदर यूज़ करते हैं। आयरन डेफिशिएंसी एनीमिया इंडिया के अंदर मोस्ट कॉमन फॉर्म होती है एनीमिया की। जो एनीमिया होता है इंडिया के अंदर मोस्ट कॉमनली वो आयरन की डेफिशिएंसी की वजह से ही होता है, तो ये मोस्ट कॉमन फॉर्म मानी जाती है इंडिया के अंदर। अमाउंट होता है RBC का एक यूनिट के अंदर 250 ml, 250 ml एक यूनिट जो ब्लड होता है RBC उसके अंदर 250 ml होता है। इसके अंदर प्रिजर्वेटिव आते हैं। प्रिजर्वेटिव कौन कौन से होते हैं, कौन कौन से हम यूज़ करते हैं? तो पहला प्रिजर्वेटिव है CPD, citrate phosphate dextrose, जो मोस्ट कॉमनली यूज़ किया जाने वाला, जो क्लिनिकल प्रैक्टिस में मोस्ट कॉमनली यूज़ किया जाता है प्रिजर्वेटिव, वो CPD होता है। और लेटेस्ट क्लिनिकल प्रैक्टिस में जो यूज़ किया जाता है वो CPDA होता है।
CPDA होता है साइट्रेट फॉस्फेट डेक्सट्रोज एडेनिन, जिसके अंदर एडेनिन मिला दिया जाता है CPD के अंदर, तो वो लेटेस्ट क्लिनिकल जो प्रैक्टिस में यूज़ किया जा रहा है वो CPDA है। इसके अलावा दो और होते हैं जो यूज़ किए जा सकते हैं, उनमें से एसिड साइट्रेट डेक्सट्रोज और दूसरा है सेलाइन डेक्सट्रोज एडेनिन भी यूज़ कर सकते हैं हम प्रिजर्वेटिव एजेंट के रूप में। ट्रांसफ्यूज़न का टाइम कितना होता है, कितनी देर में हमें ट्रांसफ्यूज़ करना होता है RBC को, तो 2 से 4 घंटे लगते हैं RBC transfusion करने में। एक यूनिट को ट्रांसफ्यूज़ करने में 250 ml को ट्रांसफ्यूज़ करने में 2 से 4 घंटे लगते हैं। मिनिमम 2 घंटे होने चाहिए, मैक्सिमम 4 घंटे लग सकते हैं। एवरेज माने तो 3 घंटे या 3 घंटे हम यूज़ करते हैं। फ्लो रेट क्या होनी चाहिए, तो 85 से 100 ml per hour होनी चाहिए। एक घंटे के अंदर लगभग 85 से 100 ml transfuse हो जाना चाहिए। अगर मिनट की बात करें तो 1 से 2 मिनट हम ट्रांसफ्यूज़ कर सकते हैं। पहले 15 मिनट में क्या ड्रॉप रखना है, तो पहले 15 मिनट में 10 से 20 ड्रॉप पर मिनट रखनी है, क्योंकि यहाँ हीमोलाइटिक रिएक्शन होने का ज़्यादा चांस रहता है। तो शुरू के 15 मिनट हमें कम ड्रॉप रखनी है, then उसके बाद में 15 मिनट के बाद में हम ड्रॉप को बढ़ा सकते हैं, जिससे 2 घंटे से 4 घंटे के बीच में ट्रांसफ्यूज़ हो सके। आफ्टर 15 मिनट हम 25 से 40 ड्रॉप पर मिनट रख सकते हैं। अगर नर्स 2 घंटे से कम लेती है ट्रांसफ्यूज़ करने में तो सर्कुलेटरी जो ओवरलोड होता है उसका रिस्क बढ़ जाता है। एक रिस्क हो सकता है सर्कुलेटरी ओवरलोड, और सर्कुलेटरी ओवरलोड से हार्ट जो है ज़्यादा काम करेगा और हार्ट फेलियर हो सकता है। अगर नर्स 4 घंटे से ज़्यादा लेती है तो सेप्टिसीमिया का रिस्क रहता है, ब्लड इन्फेक्शन का रिस्क बढ़ जाता है Blood Transfusion को अगर 4 घंटे से ज़्यादा हम टाइम ले रहे हैं तो। सेप्टिसीमिया क्या होता है, तो invasion and growth of micro organism in blood, blood के अंदर माइक्रो ऑर्गेनिज्म का प्रवेश करना और वहाँ पर अपनी ग्रोथ को बढ़ाना सेप्टिसीमिया कहलाता है। सेप्टिसीमिया हो सकता है अगर 4 घंटे से ज़्यादा लेते हैं ट्रांसफ्यूज़न के अंदर तो। RBC को कितने दिन तक स्टोर किया जा सकता है, तो ड्यूरेशन ऑफ RBC storage की बात करें तो 35 से 42 दिन होता है। क्वेश्चन के अंदर अगर दोनों ऑप्शन आते हैं, 35 भी आता है 42 भी आता है, तो फिर हमें 35 दिन को टिक करना होता है, क्योंकि 35 डेज एवरेज टाइम होता है RBC storage का, जबकि 42 डेज तो मैक्सिमम ड्यूरेशन होता है। हम मैक्सिमम ड्यूरेशन 42 डेज तक स्टोर कर सकते हैं, जबकि एवरेज टाइम की बात करें तो 35 डेज एवरेज होता है। तो ऑप्शन में अगर दोनों ऑप्शन है, 35 भी है 42 भी है, तो 35 को टिक करना है। टेम्परेचर की बात करें तो कितने डिग्री पर स्टोर करना होता है अपने को RBC को, तो आरबीसी स्टोरेज का टाइम है 2 से 8 डिग्री, लगभग 4 डिग्री एवरेज हम मानते हैं। 2 से 8 डिग्री पर हम स्टोर कर सकते हैं। रेसिपिएंट जो होता है उसका हीमोग्लोबिन कितना होना चाहिए जिससे हम आरबीसी को ट्रांसफ्यूज़ कर सकें। तो अडल्ट की बात करें तो 8 ग्राम पर डीएल या उससे कम है अडल्ट के अंदर हीमोग्लोबिन, तो हम आरबीसी ट्रांसफ्यूज़ कर सकते हैं। अगर बच्चों की बात करें तो 11 ग्राम पर डीएल या उससे कम है तो हम आरबीसी ट्रांसफ्यूज़ कर सकते हैं। यहीं पे अगर हिमेटोक्रिट की बात करें तो लगभग 30% से कम होने पर भी हम आरबीसी ट्रांसफ्यूज़ कर सकते हैं। इफेक्टिवनेस का पता कैसे चलेगा? एक यूनिट आरबीसी को ट्रांसफ्यूज़ करने में कितना हीमोग्लोबिन या हेमेटोक्रिट इंक्रीज होता है, तो एक यूनिट आरबीसी ट्रांसफ्यूज़ करने में 1 ग्राम हीमोग्लोबिन बढ़ता है और 2 से 3% हेमेटोक्रिट बढ़ जाता है एक यूनिट आरबीसी को ट्रांसफ्यूज़ करने में। 250 ml RBC transfuse करने में 1 ग्राम हीमोग्लोबिन और 2 से 3% हेमेटोक्रिट बढ़ जाता है। इसका इफेक्टिवनेस कब पता चलेगा? तो अगर हम आरबीसी को एक बार ट्रांसफ्यूज़ कर दिए तो उसके 4 से 6 घंटे बाद में 1 ग्राम हीमोग्लोबिन और 2 से 3% हेमेटोक्रिट बढ़ जाएगा। तो इफेक्टिवनेस का पूछे तो 4 से 6 घंटे के बाद हमें इफेक्टिवनेस पता चल जाएगी। अगला कंपोनेंट है प्लेटलेट्स। प्लेटलेट्स जो है क्लोटिंग में हेल्प करता है, क्लोटिंग में मदद करता है। ब्लीडिंग जब हो रही है तो उसको क्लोट करने के लिए, ब्लड को रोकने के लिए प्लेटलेट्स मदद करते हैं। कहाँ कहाँ यूज़ होता है? तो थ्रोम्बोसाइटोपेनिया, जब प्लेटलेट्स की कमी हो जाती है जिसको हम थ्रोम्बोसाइटोपेनिया बोलते हैं, तब हम यूज़ करते हैं। डेंगू के अंदर प्लेटलेट्स कम होता है तो हम यूज़ करते हैं। वायरल इन्फेक्शन के अंदर थ्रोम्बोसाइटोपेनिया होता है और उसको ट्रीट करने के लिए हम प्लेटलेट्स यूज़ करते हैं। और कीमोथेरेपी के अंदर भी थ्रोम्बोसाइटोपेनिया होता है और उसको भी ट्रीट करने के लिए हम प्लेटलेट यूज़ करते हैं। नॉर्मल काउंट कितना होता है प्लेटलेट्स का? तो 1.5 से 4 लाख हो सकता है नॉर्मल काउंट। कब हम प्लेटलेट्स को ट्रांसफ्यूज़ कर सकते हैं? तो 3 स्टेप होती है इसकी। पहली स्टेप, जब मान लो प्लेटलेट्स की कमी हो गई तो कैसे पता लगेगा प्लेटलेट्स की कमी हो गई? तो जो अर्ली साइन होता है एक्सटर्नल ब्लीडिंग का वो होता है एपिस्टाक्सिस। नाक से अगर ब्लीडिंग होने लगे तो जो रिस्क हो सकता है कि उसमें प्लेटलेट्स की कमी है, इसीलिए एक्सटर्नल ब्लीडिंग हो रही है, नोज से ब्लीडिंग हो रही है, जिसको हम एपिस्टाक्सिस बोलते हैं। एपिस्टाक्सिस का अगर हम बात करें तो उसकी केयर क्या करनी होती है एपिस्टाक्सिस की? ड्यूरिंग एपिस्टाक्सिस क्या करना होता है अपने को? तो ड्यूरिंग एपिस्टाक्सिस अपने को क्लाइंट को आगे झुकना है, नाक को पिंच करना है, नाक को बंद करके रखना है, जिससे क्या होगा, जो ब्लीडिंग है वो रुकेगी। और मुंह से सांस लेना है, लगभग 5 से 10 मिनट के बाद हमें नाक को छोड़ना है।
तो जब 50,000 से कम हो जाती है प्लेटलेट्स तब हम हॉस्पिटल में एडमिट करते हैं, क्लोज ऑब्जर्वेशन में रखते हैं पेशेंट को। और फिर भी अगर प्लेटलेट काउंट डिक्रीज होता है और वो 20,000 आ जाता है तो हमें इमरजेंसी के अंदर प्लेटलेट्स को ट्रांसफ्यूज़ करना होता है। टाइप ऑफ प्लेटलेट्स दो टाइप की हो सकती है। दो टाइप से हम प्लेटलेट्स को कलेक्ट कर सकते हैं। एक रैंडम डोनर प्लेटलेट होता है और एक सिंगल डोनर प्लेटलेट होता है। रैंडम डोनर प्लेटलेट की बात करें तो platelet prepared from whole blood are often referred to as random donor platelet concentrates. जब पूरे ब्लड से हमने प्लेटलेट्स को अलग किया तो उसको हम रैंडम डोनर प्लेटलेट्स बोल सकते हैं। इसका वॉल्यूम कम होता है। जब पूरा ब्लड होता है वो लगभग 350 ml होता है और उससे अगर हम प्लेटलेट्स केवल सिंगल प्लेटलेट्स को ही निकालें तो वो लगभग 50 से 70 ml एक यूनिट में मिल सकता है अपने को। ऐसे सिंगल डोनर प्लेटलेट होता है, कोई भी डोनर जाता है और उससे केवल और केवल प्लेटलेट्स निकाली जाती है तो उसका वॉल्यूम ज़्यादा होता है और उसको हम सिंगल डोनर प्लेटलेट बोलते हैं। उसका वॉल्यूम 180 से 240 ml एक यूनिट के अंदर हम कलेक्ट कर सकते हैं प्लेटलेट्स को। ऐसे ही ये एक याद रखना है कि 6 यूनिट अगर RDP है तो वो 1 यूनिट SDP के बराबर होता है। 6 यूनिट RDP 1 unit SDP के बराबर होता है। कितना टाइम लगता है ट्रांसफ्यूज़न करने में? तो 15 से 30 मिनट लगते हैं प्लेटलेट्स को ट्रांसफ्यूज़ करने में। रूम टेम्परेचर पे प्लेटलेट्स स्टोर हो सकती हैं। जो रूम टेम्परेचर होता है वो 22 से 24 डिग्री सेंटीग्रेड होता है और इस टेम्परेचर पर अपन प्लेटलेट्स को स्टोर कर सकते हैं। एजिटेटर एक इंस्ट्रूमेंट होता है जिसको हम प्लेटलेट स्टोर के लिए यूज़ करते हैं। ये प्लेटलेट्स को हिलाता रहता है जिससे क्लोटिंग ना हो, ठीक है, तो ये एजिटेटर यूज़ करते हैं। एंटीकोगुलेंट के रूप में हम सोडियम साइट्रेट यूज़ करते हैं। प्लेटलेट्स में एंटीकोगुलेंट सोडियम साइट्रेट यूज़ किया जाता है। स्टोरेज का बात करें तो स्टोर कितने दिन तक स्टोर रह सकता है प्लेटलेट्स? 8 से 11 दिन तक स्टोर रह सकता है प्लेटलेट्स। इफेक्टिवनेस की बात करें तो एक यूनिट RDP को चढ़ाने पर, एक यूनिट RDP अगर एडमिनिस्टर करते हैं क्लाइंट को तो 8 से 10 हज़ार प्लेटलेट्स इंक्रीज होता है। और एक यूनिट SDP अगर चढ़ाते हैं, एडमिनिस्टर करते हैं क्लाइंट को तो 40 से 50 हज़ार तक प्लेटलेट्स बढ़ जाता है एक यूनिट SDP में। तो इफेक्टिव होता है SDP। RDP random होता है तो वो तो एक पूरे होल ब्लड से 350 ml blood से निकाला जाता है तो उसको RDP बोला जाता है। अगला है कंपोनेंट प्लाज्मा।
प्लाज्मा क्या है? तो रिमेनिंग प्रोडक्ट होता है ब्लड के अलावा, जो रिमेनिंग प्रोडक्ट है ब्लड सेल्स के अलावा जो बच गया है उसको हम प्लाज्मा बोलते हैं। एक यूनिट के अंदर 200 से 250 ml होता है प्लाज्मा। इसको हम एक साल तक स्टोर कर सकते हैं। प्लाज्मा को एक साल तक स्टोर किया जा सकता है। और टेम्परेचर होता है स्टोरेज का वो -20 डिग्री सेंटीग्रेड पर हम स्टोर करते हैं। इन्फ्यूजन टाइम की बात करें तो दो टाइप का प्लाज्मा होता है। मैंने मोस्ट कॉमनली जो फ्रेश फ्रोजन प्लाज्मा यूज़ करते हैं उसका इन्फ्यूजन टाइम लिखा है 1.5 से 2 घंटे FFP को हम एडमिनिस्टर करने में यूज़ लेते हैं। दो टाइप का होता है प्लाज्मा, एक होता है फ्रेश फ्रोजन प्लाज्मा और दूसरा होता है cryoprecipitate plasma. Fresh frozen plasma क्या होता है? तो जिसके अंदर सारे क्लोटिंग फैक्टर प्रेजेंट हो उसको हम फ्रेश फ्रोजन प्लाज्मा बोलते हैं। फ्रेश फ्रोजन प्लाज्मा को हम जल्दी से या तेज़ी से अगर ब्लड वॉल्यूम को बढ़ाना है तो हम FFP use कर सकते हैं। डेफिशिएंसी ऑफ क्लोटिंग फैक्टर में भी हम FFP use कर सकते हैं। क्यों? क्योंकि इसके अंदर सारे क्लोटिंग फैक्टर प्रेजेंट है, तो हम क्लोटिंग फैक्टर की अगर डेफिशिएंसी होती है तो हम फ्रेश फ्रोजन प्लाज्मा यूज़ करते हैं। प्रोटीन की डेफिशिएंसी हो जाए तो इसके अंदर प्रोटीन होती है एल्बुमिन ग्लोबुलिन, तो वो भी हम उसमें भी हम यूज़ कर सकते हैं क्योंकि प्रोटीन की कमी है जिससे ऑन्कोटिक प्रेशर कम मेंटेन नहीं हो पाता। तो अगला यही है अपना यूज़ कि ऑन्कोटिक प्रेशर को मेंटेन रखता है क्योंकि उसके अंदर एल्बुमिन होता है, तो FFP बहुत यूज़ होता है इसका। अगला है क्रायोप्रेसिपिटेट प्लाज्मा। क्रायोप्रेसिपिटेट प्लाज्मा को हम फ्रेश फ्रोजन प्लाज्मा से ही प्रिपेयर करते हैं, सेग्रीगेट करते हैं, क्रायोप्रेसिपिटेट करते हैं। जब जो भी हमें क्लोटिंग फैक्टर निकालना होता है, जो भी हमें स्पेशल यूज़ करना होता है क्लोटिंग फैक्टर, तब हम FFP plasma से क्रायोप्रेसिपिटेट प्लाज्मा बना सकते हैं। इसके अंदर हम सेग्रीगेशन की बात करें तो जो फैक्टर होता है क्लोटिंग फैक्टर फर्स्ट और जो 8 होता है वो यूज़ कर सकते हैं। फर्स्ट जो होता है वो फाइब्रिनोजन होता है और जो 8 होता है वो एंटी हीमोफिलिक फैक्टर होता है। जो क्रायोप्रेसिपिटेट प्लाज्मा होता है उसको हम हीमोफीलिया ए के अंदर ब्लीडिंग के में यूज़ ले सकते हैं। जब ब्लीडिंग होती है हीमोफीलिया ए में तब हम यूज़ ले सकते हैं, जिसके अंदर फैक्टर 8 को हम एडमिनिस्टर करते हैं। इसका टाइम मैं बता दूं, फैक्टर 8 का जो टाइम होता है वो 15 से 30 मिनट होता है। 15 से 30 मिनट में हम एडमिनिस्टर करते हैं, ट्रांसफ्यूज़ करते हैं पेशेंट के अंदर। और FFP को मैंने बता दिया 1.5 से 2 घंटा लेते हैं।
अगला कंपोनेंट है WBC, white blood cells बोलते हैं। फंक्शन क्या है, तो इम्यूनिटी को इंक्रीज करने के लिए हम WBC use करते हैं और इन्फेक्शन से प्रोटेक्ट करने के लिए भी हम WBC use कर सकते हैं। न्यूट्रोपेनिया पेशेंट, जब न्यूट्रोफिल्स की कमी हो जाए या WBC की कमी हो जाए तब हम WBC transfuse कर सकते हैं। जब एंटीबायोटिक थेरेपीज इफेक्टिव ना हो किसी पेशेंट के अंदर, तब भी हम WBC use कर सकते हैं। अमाउंट की बात करें तो 400 ml एक यूनिट के अंदर होता है। WBC को हम कहीं से भी ले सकते हैं, इसलिए मैक्सिमम होता है, मैक्सिमम ml amount WBC का होता है 400 ml एक यूनिट के अंदर हो सकता है। ड्यूरेशन की बात करें तो 13 दिन तक स्टोर किया जा सकता है WBC को। और ट्रांसफ्यूज़न टाइम की बात करें तो 1 घंटे के अंदर हम WBC को ट्रांसफ्यूज़ कर सकते हैं। ये था WBC। अगला कंपोनेंट है कोलोइड। कोलोइड जो होता है वो एल्बुमिन का डेरिवेटिव होता है, ठीक है। Colloid are gelatinous solution that maintain a high osmotic pressure in the blood. क्योंकि ये एल्बुमिन का डेरिवेटिव है इसलिए ऑन्कोटिक प्रेशर या ऑस्मोटिक प्रेशर को हाई रखता है। यूज़ करते हैं इमरजेंसी में to increase blood volume. Blood volume को बढ़ाने के लिए इमरजेंसी के अंदर हम कोलोइड यूज़ कर सकते हैं, या उन पेशेंट में भी कोलोइड को यूज़ किया जा सकता है जिन पेशेंट के अंदर ब्लड से एलर्जी होती है, ब्लड की एलर्जी होती है, उन पेशेंट के अंदर हम कोलोइड यूज़ करते हैं। क्योंकि कोलोइड में कभी कभी पूछ लेते हैं कि किस टाइप का ब्लड यूज़ करते हैं, तो वो ब्लड यूज़ किया जाता है जो इररेडिएटेड होता है, जिसको हम रेडिएशन से पास करते हैं, गामा रेज से पास करते हैं, तो वो ब्लड जो होता है वो उसको कोलोइड बोलते हैं। जिसको हम एलर्जी होती है ब्लड में, ब्लड से एलर्जी होती है तो कोलोइड यूज़ करते हैं ब्लड वॉल्यूम को इंक्रीज़ करने के लिए। तो ये था कोलोइड। अगला है होल ब्लड। होल ब्लड की बात करें तो सारे जो ट्रांसफ्यूज़ करने के तरीके हैं, प्रोसीजर हैं, वो रेड ब्लड सेल्स के थ्रू ही होते हैं, ठीक है। आरबीसी का जितना टाइम यूज़ करते हैं हम स्टोरेज करने में, टेम्परेचर कौन सा होता है स्टोरेज करने का, कितने दिन तक स्टोर किया जा सकता है, वो सारे होल ब्लड के भी होते हैं। होल ब्लड के अंदर सारे कंपोनेंट होते हैं, जिसके अंदर आरबीसी आता है, डब्ल्यूबीसी आता है, प्लेटलेट्स आता है, कोलोइड आता है, प्लाज्मा आता है, सारे ही जो कंपोनेंट होता है वो होल ब्लड में प्रेजेंट होता है। होल ब्लड का अमाउंट की बात करें तो 350 ml एक यूनिट के अंदर होता है, जिसके अंदर हम बात करें तो अमाउंट 300 ml तो ब्लड होता है और 50 ml preservative होता है, जिसके अंदर हम साइट्रेट यूज़ कर सकते हैं, हिपेरिन यूज़ कर सकते हैं। अब हिपेरिन की बात करें तो हिपेरिन कहाँ यूज़ करना होता है, मोस्टली हम साइट्रेट ही यूज़ करते हैं, क्योंकि हिपेरिन कम समय के लिए यूज़ होता है और वो केवल 8 घंटे के लिए ही यूज़ करते हैं। हिपेरिन प्रिजर्वेटिव के रूप में अगर हम काम में लें, एंटीकोगुलेंट के रूप में काम में लें, तो वो 8 घंटे ही काम हो सकता है उसका, फिर उसके बाद में ब्लड क्लॉट हो जाता है। हिपेरिन उन लोगों में यूज़ लेते हैं जहाँ साइट्रेट की टॉक्सिसिटी होती है या फिर हाइपोकैल्सीमिया होता है, कैल्शियम की कमी होती है, तो उन पेशेंट्स के अंदर हम हिपेरिन यूज़ लेते हैं, तो वो 8 घंटे तक प्रिजर्वेटिव के रूप में यूज़ ले सकते हैं उसको। तो ये था होल ब्लड, और आज का अपना topic था, पहला पार्ट था ये Blood Transfusion का। अगला पार्ट मैं जल्दी ले आऊँगा जिसके अंदर प्रोसीजर होगा और कॉम्प्लिकेशंस क्या क्या है वो रहेंगे, Blood Transfusion के कॉम्प्लिकेशन क्या होते हैं, तो दोनों उसके अंदर आ जाएंगे। इसके अंदर मैंने पर्पस बता दिया, कंपोनेंट बता दिया कौन कौन से हैं और क्या होता है Blood Transfusion. तो thank you for watching my video. Video पसंद आया हो तो Like कीजिए, Subscribe कीजिए चैनल को, अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए। धन्यवाद।